क्योंकि फुल मार्क्स जो है वो मजाक नहीं है, ठीक, मेहनत से आता है। इसको सभी स्टूडेंट अपना चपका लीजिए, जहां जहां स्टडी टेबल बनाए हुए हैं ना, जो भी आपका रूटीन हो उसमें लिख लीजिए। ध्यान रखना है कि टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और हमारा नाम है आयुष। तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में आप सभी स्टूडेंट के लिए खास अनाउंसमेंट होने वाला है और आपको एक गिफ्ट देने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले बता दें कि जो भी नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए और शामिल हो जाइए पोपा जी की क्लास में। तो चलिए आज का वीडियो करते हैं स्टूडेंट स्टार्ट। तो अभी इस वीडियो को आप जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, आप में से कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका अभी तक कुछ भी संस्कृत में कंप्लीट नहीं हुआ होगा, या आप एग्जाम से एक रात पहले पढ़ के एग्जाम दिए होंगे। आप में से कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका बहुत हद तक सिलेबस कंप्लीट होगा या आधा कंप्लीट होगा, और कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका पूरा अच्छे ढंग से कंप्लीट है। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जिस भी टाइप के स्टूडेंट हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट के लिए है और जो काम और जो गिफ्ट आपको देने जा रहे हैं उसका इस्तेमाल आप सभी स्टूडेंट कीजिएगा, ठीक है। अब चलिए आपको बताते हैं कि गिफ्ट है क्या। सबसे पहले स्टूडेंट, आप जानते हैं कि अभी बोर्ड एग्जाम का समय आ गया है। तो बोर्ड एग्जाम का समय आ गया है तो अब पहले जैसी पढ़ाई नहीं करनी है। पहले जैसे पढ़ाई का मतलब यह है कि हाँ पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, खा रहे हैं, खेल रहे हैं, सो रहे हैं। अब हम लोगों को एग्जाम ओरिएंटेड यानी कि एग्जाम के नजरिए से पढ़ाई को करना है और उस नजरिए से क्या करना है, प्रिपरेशन करना है और अपने आप को इस तरीके से तैयार करना है संस्कृत में कि बोर्ड में जाए तो एक भी क्वेश्चन ऐसा ना हो जो लगे कि नहीं पढ़े हुए हैं, ठीक है, और जो ना बने ऐसा ना हो, पूरा का पूरा क्वेश्चन बने और वो भी सही सही बने, ठीक। तो ये कैसे पता चलेगा? तो ये पता चलेगा जब आपका टेस्ट कंडक्ट होगा, तब जब टीचर आपका टेस्ट लेगा, टेस्ट कॉपी को देखेगा, फिर बताएगा कि क्या आप गलती कर रहे हैं, क्या उसमें, आ, उसमें करेक्शन की जरूरत है, किस तरीके से आंसर लिखना है, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज जो है ये काफी आप सभी के लिए जरूरी है, जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे अभी तक आप कुछ भी ना पढ़े हो, कुछ पढ़े हो, पूरा कंप्लीट है सिलेबस, उससे कोई मतलब नहीं है। टेस्ट सीरीज अभी हम देने जा रहे हैं, इसको सभी बच्चे एकदम ज्वाइन कीजिएगा। पूरा फुल प्रोसेस बताएंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए एक भी रुपया चार्ज नहीं किया जा रहा है। तो इसको एकदम आपको क्या करना है, फॉलो करना है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि टेस्ट सीरीज का डेट क्या है। तो डेट जो है एक बार कॉपी पे नोट कर लीजिए, या आप जहां पे पढ़ते हैं स्टडी टेबल आपका होगा वहां पर नोट कर लेना है। बता रहे हैं, बिल्कुल भी चिंता नहीं कीजिए कि सर मेरा आधा कंप्लीट है, मेरा कुछ भी नहीं हो, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। कैसे कैसे टेस्ट लेंगे वो बताते हैं, बिल्कुल यूनिक तरीका से लेंगे, तभी तो यूनिक हंड्रेड नंबर सबका आता है हर साल, आपका भी आएगा। चलिए, तो सबसे पहले डेट शीट को नोट कर लीजिए, जहां पे आपका स्टडी टेबल हो, कुछ कुछ पर्चा आप चिपकाए होंगे उस पर लिख लीजिए।
प्रत्यय का टेस्ट होगा एक फरवरी को, घटिका और अन्वय का टेस्ट होगा दो फरवरी को, घटनाक्रम और प्रश्न निर्माण का टेस्ट होगा तीन फरवरी को, समास का चार फरवरी को, अनुवाद का पांच फरवरी को, संधि का छह फरवरी को, वाच्य का सात फरवरी को, अशुद्धि संशोधन का आठ फरवरी को, सेमुसी बुक का टेस्ट जो है, जो क्वेश्चन आंसर का है और वर्ड मीनिंग उचित अर्थ का है, उसको तीन पार्ट में लेंगे, क्योंकि सेमुसी बुक में बहुत ज़्यादा चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। तो एक दिन में ले लेंगे तो भाड़ा टालने वाला टेस्ट हो जाएगा, सरकारी टेस्ट की हाँ लेना है तो ले लो, एक ही दिन में सब ले लो, वो वाला काम हो जाएगा। वो वाला काम यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। तो तीन दिन में वो हम बता देंगे कैसे कैसे लेंगे। तो सेमुसी का पहला टेस्ट नौ फरवरी को, दूसरा टेस्ट दस फरवरी को और <clears throat> सेमुसी का तीसरा टेस्ट ग्यारह फरवरी को, अपठित बोधनम का बारह फरवरी को, पत्र लेखन का तेरह फरवरी को और चित्र लेखन का पंद्रह फरवरी को। चौदह फरवरी को कोई टेस्ट देने नहीं आता है, उस दिन कुछ विशेष ही टेस्ट रहता है तो वो हम हटा दिए, ठीक, काम हो जाना चाहिए। अब उस दिन टेस्ट ले ले कोई आ ही नहीं तो क्या फायदा लेने का। तो पंद्रह फरवरी को चित्र लेखन का टेस्ट लेंगे। यह हो गया टेस्ट का टाइमिंग। इसको सभी स्टूडेंट अपना चपका लीजिए, जहां जहां स्टडी टेबल बनाए हुए हैं ना, जो भी आपका रूटीन हो उसमें लिख लीजिए। ध्यान रखना है कि टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और इसके लिए कोई भी आपसे फी नहीं ले रहे हैं, ठीक। और ये जो टेस्ट सीरीज ले रहे हैं इसमें दोनों का जब मेहनत होगा तो वो रिजल्ट बनेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अब आपको ज्वाइन कैसे करना है वो बताते हैं। उससे पहले एक बात और बता दें, बार बार बता रहे हैं क्योंकि ये बहुत जरूरी है। टेस्ट आप देंगे तो क्या गलती कर रहे हैं ये आपको अभी ही पता चल जाएगा, तो बोर्ड में आप संभल के रहेंगे, ठीक है। और अभी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका प्री बोर्ड में 95, 92, 98 तक मार्क्स आ रहा है, दो तीन नंबर एकदम सिली मिस्टेक जिसको कहते हैं ना, उसके कारण हो जा रहा है। तो ये टेस्ट सीरीज के बाद वो भी आपसे नहीं होगा, ठीक है, एकदम पूरा हंड्रेड आएगा। अब आपको बताते हैं कि टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कैसे करना है। सबसे पहले टेस्ट सीरीज के लिए एक टेलीग्राम पे अलग से ग्रुप बना दिए, ठीक है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी रुकिए, बता रहे हो ऐसे काम कीजिएगा। तो सबसे पहले उसको ज्वाइन कर लीजिएगा लिंक से, टेलीग्राम ग्रुप लिख के होगा, उस लिंक से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। उसी में हम टेस्ट सीरीज कंडक्ट करेंगे आप सभी बच्चों का। टाइम वगैरह सब बता रहे हैं, चिंता नहीं कीजिए, आराम से सुनिए। टेलीग्राम ग्रुप जो होगा उसको आप क्या करेंगे, ज्वाइन कर लेंगे। जितने भी आपके बोर्ड में एमसीक्यू पैटर्न वाले टेस्ट हैं, जैसे आप देखेंगे समास है, प्रत्यय है, ये सब अशुद्धि है, वाच्य है, ये सब एमसीक्यू में आएगा। तो इसका टेस्ट वहीं पे एमसीक्यू पैटर्न पे लेंगे, उसमें बहुत सारा फंक्शन है।
और जो भी रिटन टेस्ट है उसको हम क्वेश्चन देंगे और आपको क्या करना होगा, अपने नोटबुक पे उसको बना के हमको भेज दीजिएगा। ये तो प्रोसेस हो गया। पहला काम जो आपको बताए हैं उसको कर लेना है। टेलीग्राम ग्रुप को आप क्या करेंगे, ज्वाइन कर लेंगे। अब आपको दूसरा काम बताते हैं। दूसरा काम यह है कि डिस्क्रिप्शन में एक यूट्यूब चैनल का लिंक होगा, उसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आप दबा लीजिएगा। अब आपको बताते हैं कि आगे का प्रोसेस क्या है। आगे का प्रोसेस ये है कि <coughs> सॉरी, एक फरवरी से डेली सुबह के सात बजे हम आपको एक छोटी सी वीडियो देंगे टॉपिक से रिलेटेड। ध्यान से सुनिए, क्योंकि ये मामूली टेस्ट नहीं है, ये पूरा फुल प्रूफ प्लान किया गया टेस्ट है और ऐसा प्लान किया गया टेस्ट है जिससे आपका फुल मार्क्स आएगा, क्योंकि फुल मार्क्स जो है वो मजाक नहीं है, ठीक, मेहनत से आता है और हर साल हम और स्टूडेंट दोनों मेहनत करते हैं, आ जाता है। इस बार भी हम कर रहे हैं, आप करेंगे आ जाएगा और हर साल आएगा, ठीक है। तो आप ज़्यादा चिंता नहीं कीजिए। सुबह सात बजे, जैसे एक फरवरी का आज दिन है, तो सुबह सात बजे प्रत्यय का जो चैनल बताएं उस पर हम एक छोटी सी वीडियो देंगे जिसमें प्रत्यय का पूरा चिट्ठा खोल देंगे आपके सामने कि क्वेश्चन कहाँ से बनेगा, कितना क्वेश्चन वचन पे रहेगा, कितना लिंग पे रहेगा, पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसक लिंग, क्योंकि इस बार ये दो चीज़ नया ऐड किया इसलिए प्रत्यय में कभी-कभी आप गलती भी कर रहे हैं, ठीक है। तो <clears throat> ये तो उसमें बताएंगे कौन कौन सा वीडियो जो है आपको एकदम देखना मैंडेटरी है इस साल के अकॉर्डिंग, क्योंकि इस साल क्वेश्चन जो है आसान आएगा लेकिन क्वेश्चन काफ़ी डीपली रहेगा। ये जब हम ये वीडियो बनाएंगे उसमें बहुत ज़्यादा पूरा खोल देंगे और सारा आपको एक रास्ता दिखा देंगे कि इस रास्ते पे चल जाओगे तो ये टॉपिक में पूरा का पूरा मार्क्स आपका हो जाएगा। ये काम रहेगा हमारा डेली सुबह सात बजे का, जिस जिस दिन टेस्ट है। अब दो फरवरी को है तो ये दोनों का हम बताएंगे। उसके बाद <coughs> ये काम हो गया। अब सुबह सात बजे आपको काम हम दे देंगे कि इतना काम आज, आज आपको दिन भर में करना है टेस्ट देने से पहले। अब आप कहेंगे सर टेस्ट देने से पहले इतना काम क्यों करवा रहे हैं? तो देखिए टेस्ट जो है वो एक लड़ाई है, लड़ाई होता है युद्ध। तो युद्ध में आप डायरेक्ट कूद जाएंगे तो युद्ध जीतने का चांस बहुत कम हो जाता है, आप जीत भी सकते हैं हार भी सकते हैं। लेकिन युद्ध की अगर आप पहले से तैयारी करके युद्ध में कूदेंगे तो हंड्रेड परसेंट जीतने का चांस रहता है, ठीक। तो ये युद्ध की तैयारी हम करेंगे, इसको एक आप युद्धाभ्यास का नाम दे सकते हैं। ये हो गया। उसके बाद आप पूरा दिन का समय रहेगा आपके पास, कभी भी आप टाइम निकाल कर इतना काम कर लेंगे, क्योंकि अभी स्कूल लगभग स्कूल अब बंद हो चुका है, क्लास टेन का क्लास सस्पेंड हो चुका है, सब घर पे रहकर पढ़ाई कर रहे हैं, तो इतना काम करना है। उसके बाद टेस्ट का जो टाइम है वो टाइम है रात के नौ बजे।
ठीक है। अब आप कहेंगे सर 9 बजे रात के तो कोई ज़्यादा टाइम नहीं है अभी, तो मतलब कोई ज़्यादा रात नहीं है, 9 बजे ठीक टाइम है, क्योंकि अभी बोर्ड एग्जाम है तो आ, 10 बजे 11 बजे तक आपको पढ़ना ही चाहिए। और बता रहे हैं किन्हीं का अगर 9 बजे कुछ क्लास वगैरह तो होगा नहीं, अगर हो तो क्या उनको करना है सब बता रहे हैं, चिंता नहीं कीजिए। अब 9 बजे हम क्या करेंगे, आपको टेलीग्राम में जो ग्रुप का लिंक दिए हैं उसमें हम क्वेश्चन आपको देंगे, ठीक है। अब उस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे, जितना देर का समय देंगे, मान लीजिए किसी, किसी टॉपिक में जैसे घटिका है, आसान टॉपिक है तो इसमें 10 मिनट का समय देंगे, समास है थोड़ा मुश्किल टॉपिक है तो इसमें आधे घंटे का समय देंगे। तो टाइम के अकॉर्डिंग आपको क्या काम करना है, उस ग्रुप में जितना भी क्वेश्चन देंगे उसको सॉल्व कर लीजिएगा। जो एमसीक्यू पैटर्न होगा बोर्ड में, जैसे प्रत्यय है, अशुद्धि संशोधन है, वाच्य है, ये सब एमसीक्यू वाला है तो इसका क्वेश्चन एमसीक्यू में रहेगा। और जैसे जैसा बोर्ड का पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन हम देंगे। तो यहां से क्वेश्चन आप सॉल्व करके हमें भेज दीजिएगा। भेज देने का मतलब ये हो गया कि इंस्टाग्राम है वहीं पे टैग कर दीजिएगा, ठीक है। तो सबका हम एक बार क्या करेंगे, आंसर को अच्छे ढंग से देख लेंगे, ठीक। उसके बाद हम आंसर देंगे, जब टेस्ट टाइमिंग एंड होगा तो हम यहां पर आंसर देंगे, सभी मैच कर लीजिएगा। उसके बाद हम जो चेक करेंगे आपकी कॉपी, तो पूरा जो कॉमन प्रॉब्लम है, क्योंकि सबका एक ही प्रॉब्लम रहता है, वो सारा प्रॉब्लम हम खींच लेंगे आपका कि हाँ इतना प्रॉब्लम हो रहा है, इसके वजह से मार्क्स जा रहे हैं, नंबर कट रहे हैं, और उसका फिर आपको एक हम वीडियो दे देंगे कि ये ये प्रॉब्लम आपको अपने में ठीक कर लेना है। जैसे, आ, जैसे अगर इमेजिन कीजिए प्रॉब्लम का हम क्या बताएं, जैसे आ, घटिका का ही ले लीजिए, अभी भी 12 बजे को कुछ बच्चे दो या दस लिख देते हैं, कितना बड़ा गलती है। तो ये सारा चीज जो है हम बताएंगे, क्योंकि यही चीज जो है आपका 10 से 15 नंबर काट सकता है बोर्ड में, तो ये आपको हम बता देंगे। और डेली जो है हम लोग इतना काम 15 फरवरी तक करेंगे, बहुत आसान काम है, ठीक है। और इतना बोले हैं तो ये समझाने का एक तरीका होता है, इसलिए शांति से वन बाय वन आपको सारा प्रोसेस समझा दिए हैं, नहीं तो है इजी काम। 7 बजे जितना काम हम दे उतना काम करके 9 बजे एकदम तैयार रहना है टेस्ट के लिए, ठीक। मान लीजिए 9 बजे कोई अगर टेस्ट नहीं दे पाए, कोशिश कीजिए कि देने के लिए, क्योंकि उसी वक्त सारा बच्चा देगा टेस्ट, हजारों हजार बच्चा देगा, तो आप भी उसमें पार्टिसिपेट कीजिए और देखिए कि आप कितना सही कर पा रहे हैं उसको, समझे। अगर मान लीजिए कि टाइमिंग में प्रॉब्लम है तो आप थोड़ा देर बाद दे दीजिएगा क्वेश्चन, तो उसमें चौबीसों घंटा अवेलेबल रहेगा टेलीग्राम में, ठीक है, तो कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। तो ये हो गया Test Series. उसके बाद संस्कृत में अभी जैसे वीडियो हम दे रहे हैं अपने मेन चैनल Master Sahab पे, जैसे आपको वीडियो दे रहे हैं, जैसे सेमुसी का भी फुल कराने वाले हैं, तो वो वीडियो दे दिए हैं। आगे समास है, अनुवाद है, जैसे जैसे आपको हम वीडियो दे रहे हैं उसको उसी तरीके से अपने अकॉर्डिंग जैसे फॉलो कर रहे हैं उसको फॉलो कीजिएगा। ये काम एक तरफ है और ये काम एक तरफ है, ये दोनों को मिक्सअप नहीं कीजिएगा कि अरे आज, आज तो आ गया समास का वीडियो, आज हम प्रत्यय का सर बोले हैं देख लिए तो दो काम करें। हाँ, वो काम अलग, ये काम अलग, ठीक। वो मेरा पढ़ने का काम है, पढ़ने का मतलब कि हम Master Sahab पे जितना वीडियो दे रहे हैं वो आपका प-, सिलेबस है, उसको करना जरूरी है। और ये जो है नंबर बूस्टर है, एकदम कहते हैं ना उसको कि एकदम नंबर बढ़ने वाला, तो वो टेक्निक है, तो इसमें मस्ट पार्टिसिपेट, ये हो गया, ठीक है। अब उसके बाद आप कहेंगे सर टेस्ट का आंसर शीट हम भेजेंगे कैसे, कॉपी चेक कैसे होगा? तो देखिए कॉपी चेक भी होगा। सबसे पहले हम आंसर देंगे तो उससे आप मैच करके ये रख लीजिएगा कि कौन-कौन क्वेश्चन आपका गलत है और क्यों गलत है वो हम बताएंगे। तो सर आपको कैसे पता चल जाएगा, बिना कॉपी देखे मेरा पता चल जाएगा। क्या करना है, आपको टेस्ट देना है, उसका फोटो खींच के इंस्टाग्राम पे टैग कर दीजिएगा, ठीक है। मेंशन वाला जो खेल होता है ना वही हम सब का ऐसे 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 देख लेंगे, सारा हमको पता ही चल जाएगा क्या क्या प्रॉब्लम है, वो बता देंगे बस। और उसी प्रॉब्लम पे काम करेंगे आप तो फुल मार्क्स आएगा, ठीक। तो एक बात, आ, आज लंबा वीडियो बन गया, माफ़ कीजिएगा। एक बात हमेशा ध्यान में रखिए कि कोई भी बात हम बोलते हैं तो झूठ नहीं बोलते हैं, ठीक है, और फेंकने वाला बात सब नहीं करते हैं। हम आपसे शुरुआत से ही जो हमसे जुड़े होंगे उनको पता होगा, हम शुरुआत में ही प्रॉमिस कर दिए हैं कि 100 में 100 आपका आएगा। तो वो सिर्फ उन नेता की तरह कह देने से नहीं आएगा कि ये कर देंगे वो करा देंगे, उस पर काम करना होगा। तो अब पूरा सिलेबस लगभग आपको पढ़ा दिए। अब आप प्री बोर्ड में 90, 89, 92, 93 सब स्कोर कर ही रहे हैं, 100 भी स्कोर कर रहे हैं, लेकिन ये जो बीच में गैप आ जा रहा है 5-6 नंबर का, ये जो है ये टेस्ट सीरीज जो है ये आपका दूर कर देगा। ये बात एकदम 100% गारंटी के साथ हम कह रहे हैं कि अभी जो प्री बोर्ड में आपके 90-92 नंबर आ रहे हैं और जो 8 नंबर 5 नंबर का जो फासला है 100 के बीच, वह ये टेस्ट सीरीज जो है आपका दूर कर देगा, ठीक। तो आप पढ़े हो ना पढ़े हो उससे कोई मतलब नहीं है, जितना काम हम दे उसको कीजिएगा। ध्यान रखें कि बहुत सारा काम हम ऐसा देंगे इसमें जो आप पहले से ही कर रखे होंगे, तो ये नहीं है कि सर पहले से कर रखे हैं तो अब क्या करें, नहीं नहीं, फिर से कर लेना है। दो बार तीन बार जब आप पढ़ेंगे एक ही चीज को तो माइंड में वो चलता रहता है। एक टीचर को सारा चीज क्यों याद रहता है, क्योंकि अभी आप में से कुछ स्टूडेंट संधि का डाउट पूछते तो संधि भी पढ़ा दिए, कुछ समास का पूछे उनको बता दिए, कुछ प्रश्न निर्माण का पूछे तो उनको बता दिए, तो सारा टॉपिक ध्यान में चलता रहता है। और यही संधि साल भर पहले पढ़ाए हैं, उसके बाद एक बार भी नहीं छुएंगे तो हम भी भूल जाएंगे, हम भी तो इंसान हैं। तो क्यों याद है, क्योंकि सारा चीज का हम क्या करते रहते, राउंड मारते रहते। तो आप भी जो है राउंड मारिएगा, जो काम हम दे, हो सकता है पहले से कर चुके हो, फिर कर लीजिए, वो आपको मजबूत करेगा।
ठीक है। अभ्यास जितना कीजिएगा वो आपको मजबूत करेगा। तो इतना काम जो है ये आ, करना है, ठीक है। टेस्ट का टाइमिंग एक बार और नोट कर लीजिए, 9 पीएम इन टेलीग्राम ग्रुप। और जो काम है टेस्ट से पहले काम करना जरूरी होता है, वो आपको हम डेली शाम सॉरी सुबह सात बजे चैनल का लिंक दिए हैं उस पर देंगे, ठीक है। तो इतना काम के लिए रेडी हैं तो एक बार क्या कीजिए, थोड़ा सा जयकारा लगा दीजिए कमेंट में, और माता सरस्वती का आशीर्वाद आप पर बना रहे। और ध्यान रखिए कि आप जो है इस वीडियो को दोस्तों को भी बताइएगा कि टेस्ट सीरीज होने वाला है, भागा ज्वाइन कर ले। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम, धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों के साथ एक बार शेयर करें, बाबू सोना के साथ बार बार शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.